उसके बाद अगर राज्य वाइज देखा जाए, जैसे बिहार में अगर हम आते हैं तो बिहार में जो सिक्की जो ग्रास वर्क है, जिसमें जिसको GI tag मिला, वो बाँस से बने उत्पाद है, जैसे छोटे जो घास होते हैं, उसकी टोकरी होती है, पंखे होते हैं, खिलौने होते हैं। नेपाल की तराई में भी सिक्की ग्रास वर्क जो है, वो काफ़ी चर्चित है। मधुबनी में, दरभंगा में वो देखने को मिलते हैं। तो एक प्रकार से जो हमारे यहाँ टोकरी होती है पतली, जो पतले बाँस से, घास से बनाई जाती है तो उस प्रकार के जो है आकर्षक ये GI tag इसको प्राप्त हुआ है। उसके बाद जो है बिहार का जो मगही पान है, मगही नाम से स्पष्ट है कि मगध यानी औरंगाबाद, नवा, नवादा, गया, नालंदा, इन क्षेत्रों में जो है एक पान होता है, जैसे बनारसी पान है उस तरह, और इसका काफ़ी प्रयोग होता है और ये खास इसका एक अपना स्वाद है। तो इस्लामपुर में इसके अनुसंधान केंद्र में भी बनाए गए हैं, जहाँ इसका शोध भी होता है। तो इसे भी GI tag दिया गया है। उसके बाद भागलपुरी सिल्क है, जो कि काफ़ी चर्चित है। भागलपुरी जो रेशम है, इसका जो विश्व स्तर पर बाज़ार है, वो करीब करीब 200 करोड़ का है। इसके अंतर्गत साड़ी है, चादर है, शॉल है तो काफ़ी आकर्षक होते हैं ये और आसानी से बाज़ार में उपलब्ध हो जाते हैं। उसके बाद बिहार के अंतर्गत जो है मधुबनी जो मिथिला चित्रकला मिलती है, जिसमें कि धर्म, दरभंगा, सहरसा, पूर्णिया, जो मुजफ्फरपुर क्षेत्र में इसका आरंभ हुआ, लेकिन इससे जो है बिहार को पूरे विश्व में पहचान मिलती है। कहानी के अनुसार जो है जो राजा जनक थे उन्होंने राम सीता विवाह में इसे महिलाओं द्वारा जो है बनाया था। और राजा शैलेश का भी चित्र जो है देवी देवता के रूप में बनाते हैं। चटक रंगों का इसमें प्रयोग होता है, पीला, लाल, नारंगी और भित्ति चित्र। उसके बाद कनवास या खड़े रूप में भी जो है चित्रकारी की जाती है। इनमें भी लोक कला का जो है काफ़ी सम्मिश्रण होता है। तो इसमें जो है बउआ देवी, उसके बाद जगदम्बा देवी, सीता देवी, इनका काफ़ी योगदान है। हाल के दिनों में आप एसबीआई के डेबिट कार्ड में भी देखिएगा कि जो मिथिला चित्रकला का आपको फ़ोटो मिलेगा। उसके बाद असम हम लोग जाते हैं तो वहाँ पाएँगे कि असम का जो मूँगा सिल्क है, जो मूँगा रेशम है, तो इसे GI tag मिला है। ये ब्रह्मपुत्र घाटी में इसका उत्पादन होता है और अर्थशास्त्र में भी चाणक्य ने इसका उल्लेख किया है सीना पट्टा के रूप में। ह्वेनसांग ने भी इसकी काफ़ी तारीफ़ की कामरूप रेशम के रूप में। और इसका जो वर्तमान में जो वार्षिक उत्पादन है वो अट्ठाईस हज़ार टन का है। यानी ये मूँगा सिल्क जो है वो काफ़ी फ़ेमस है और जैविक उत्पाद है। उसके बाद असम के ही तेजपुर लीची, जो गुवाहाटी से 180 किलोमीटर दूर ब्रह्मपुत्र के किनारे जो तेजपुर क्षेत्र है, यानी जो अरुणाचल प्रदेश से सटा हुआ है, वहाँ इसका जो है काफ़ी इसकी खेती होती है और विदेशों में भी काफ़ी मांग है। बहुत मीठा भी होता है और इसमें आप पाइएगा कि ख़ास इसके गुवाहाटी को इसका जो है विपणन केंद्र बनाया गया है, यहाँ से विदेश में भी निर्यात किया जाता है। उसके बाद जो जोहा चावल है, जो असम के गुवाहाटी में इसका केंद्र है, इसे काला चावल भी कहते हैं और ये काफ़ी चिपचिपा भी होता है और इसमें जो है काफ़ी पानी का अंश होता है। और रामायण में भी इसकी चर्चा की गई है कि कुंभकर्ण को जो है काफ़ी पसंद था। मणिपुर में हम जाएँगे तो पाएँगे मोइरंग की साड़ी, जो मोइरंग गाँव है उसके नाम पर मोइरंग हैंडलूम है, जिसमें कि मैती वंश के शासकों ने भी इससे काफ़ी संरक्षण दिया। और इसमें देखा गया है कि जो हैंडलूम है वो काफ़ी समय लगता है इसको बनाने में। लाल सफ़ेद साड़ी में डिज़ाइन आप आमतौर पर देखिएगा कि मणिपुरी लोग पहनते हैं। कई बार प्रधानमंत्री भी इससे बने जो मफलर है उसका उपयोग करते हैं। उसके बाद जो है सापेलेन पेपर आर्ट, मणिपुर का वो ख़ास पेपर आर्ट है। उसके बाद मणिपुर का ही कच्चाई नींबू जो काफ़ी रसीला सिट्रिक होता है, जो कच्चाई गाँव है मणिपुर में, वहाँ की जो विशेष मिट्टी में ये होता है, उसको GI tag प्राप्त हुआ है। उसके बाद जो है वागबी फेई जो कपड़ा आर्ट है, जो सूती वस्त्र पर होता है, यहाँ का जो है प्रमुख है। उसके बाद पश्चिम बंगाल के अंतर्गत हम आएँगे, जो कि वर्ष 2003 में जो पहला GI tag जिसे मिला था वो दार्जिलिंग चाय था। क्योंकि दार्जिलिंग चाय पूरे विश्व में इसकी मांग काफ़ी है। जो ओरिजिनल जो दार्जिलिंग जो चाय है वो काली, हरी, सफ़ेद रूप में आती है और वो पैंतीस सौ रुपया के जी आप सोच समझ सकते हैं कि ये काफ़ी कितना महँगा है। और इसे देखा गया है कि इसका जो बाज़ार है वो करीब करीब दस हज़ार करोड़ से ऊपर का है। यानी यहाँ जो मुख्यतः सौ चाय बागान है इन क्षेत्रों में। और ब्रिटिश काल में जो है इनका विकास काफ़ी किया गया, क्योंकि चीन जो है, चीन से ही ये पेय जो है साठ बीसी के करीब में है, आरंभ हुआ था झाड़ी के रूप में, उसे वो साग और पेय के रूप में इसका प्रयोग करते थे। और 1845 में कैम्बेल ने इसे जो है इन क्षेत्रों में जो उपजाया और चाय बागान स्थापित किए। और 2013 में जो है इसे राष्ट्रीय पेय घोषित करने पर भी बात की गई। तो ये बहुत प्रमुख है इन क्षेत्रों में। उसके बाद शांति निकेतन का जो चमड़ा वर्क्स है वो बहुत प्रमुख है, जो कि पश्चिम बंगाल के जो बोलपुर ज़िले में वनस्पति डाई के माध्यम से इसका यूज़ होता है, जिसमें कि जो जानवर के खाल होते हैं उसमें प्राकृतिक तौर पर जो है पौधों का, छालों का इसमें यूज़ होता है और उससे जो है चीज़ बनाई जाती हैं, यानी डिज़ाइन जो लेदर के डिज़ाइन होते हैं। भुवन दंगा नामक जगह है जो वहाँ इसका बहुत बड़ा बाज़ार है और इसमें विश्व भारती जो रविंद्रनाथ टैगोर की जो यूनिवर्सिटी थी, वो उसकी भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है, यहाँ पढ़ाई भी होती है। और ये हल्के लाल रंग का होता है, ये काफ़ी आसानी से बाज़ार में मिल जाता है। उसके बाद खीर साप्ती हिमसागर आम, जो कि हल्का पीला रंग का होता है, इसमें कि 80 प्रतिशत अधिक गुदा होता है, जिसको आप मालदा आम भी कहते हैं। और चूँकि मालदा आम का ही बहुत रूप है और वहाँ विदेशों में इसकी बहुत अधिक मांग है, तो स्थानीय गौड़ वंश का इसमें जो है संरक्षण प्राप्त था और गौड़ वंश के माध्यम से यहाँ बहुत खेती हुई। पाणिनि ने भी इसका उल्लेख किया है। जो ओल्ड मालदा था, यानी पुराना मालदा, जिसे इंग्लिश बाज़ार, अंग्रेज बाज़ार कहते थे, अभी भी है वो। मालदा अर्थ बहुत ज़्यादा रेवेन्यू देने वाला, यानी मालदा, माल देने वाला। तो अंग्रेज़ों ने यहाँ पर आरंभ में ही इसे, इस क्षेत्र को पलासी की लड़ाई के बाद आप देखिएगा कि बड़ा जो है इम्पोर्टेंट रूप से जो है इसे अधिग्रहित किया। यहाँ के जो गौड़ शासक हैं, पंडवा शासक थे, फिर मुगलों से भी जो है अंग्रेज़ों ने सामना किया। यहाँ की जो फजली आम है वो भी मालदा ज़िले की जो है GI tag आम है, उसे भी जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर GI tag प्राप्त है। उसके बाद जो बंगाल का रसगुल्ला है ये काफ़ी चर्चित है, चूँकि 2016 में उड़ीसा से जो है इसमें वैधानिक संघर्ष हुआ। उड़ीसा ने ये प्रूव किया कि ये जगन्नाथपुर जो मंदिर था जगन्नाथपुरी का एलेवन सेंचुरी का, जिसे अनंत गंग ने बनवाया था, वहाँ ये भोग के रूप में खीर सागर के रूप में यूज़ होता था। लेकिन जो रसगुल्ला का जब इसका तकनीकी परीक्षण किया गया तो ये छेना से जो बना रसगुल्ला है, जो बंगाल में बना है, इस पर बात आई। अब उड़ीसा सरकार को ये कहा गया कि आप प्रूव कीजिए कि आप जो है उसको छेना से जो है उसको बनाते थे। क्योंकि छेना जो निर्माण था, जो छेना कर, बनाने की कला थी तो इसको तो हमने पुर्तगाली और डचों से सीखा था, जो कि बाद के दिनों में हम सीखते हैं इसको, जैसे हम पनीर बनाते हैं या और कोई उत्पाद बनाते हैं। तो ये जो विधि है, ये तो हमने पुर्तगालियों से सीखी या डेंस से सीखी। तो ऐसे में इसको प्रूव नहीं कर पाए और इस वजह से जो है वो जो रसगुल्ला का जो है केस वो उड़ीसा सरकार हार गई। और इसमें देखिएगा कि 2015 में ही वहाँ के जो विज्ञान मंत्री थे प्रदीप पानीग्रही और बस वेस्ट बंगाल के जो खाद्य मंत्री थे अब्दुल रज्जाक, दोनों में ही जो काफ़ी शीत युद्ध चला इस पर और ये कोर्ट भी गया मामला, लेकिन अंत में यह फैसला हुआ कि जो छेना जो बनाया जाता था वो पुर्तगाली लोगों लोगों ने लाया था और अठारह सौ अड़सठ में नवीन चंद्र दास ने कलकत्ता में इसे पहली बार बनाया और उन्हीं के पुत्र केसी दास ने 1930 में इसका निर्यात विदेशों में भी किया। ये प्रूफ हो गया। अंग्रेज शेफ जो हेराल्ड थे, जो काफ़ी चर्चित शेफ रहे, उन्होंने भी लंदन से आके यहाँ सीखे थे वो इसको। और इन सब कारणों से GI tag ये काफ़ी चर्चित मामला है जो कि पश्चिम बंगाल को प्राप्त हो गया 2016 में। इसके बाद यूपी के अंतर्गत जो है बनारसी साड़ी है, जो मुख्यतः आजमगढ़, मऊ, खैराबाद, मिर्ज़ापुर में बनाई जाती है। लेकिन कच्चा माल जो है वो बनारस से आता है, तो इसीलिए इसे बनारसी कहते हैं। और इसमें रेशम पर जो है जरी का जो डिज़ाइन होता है, जो सोना का जो इसमें काम होता है, जरदोजी का, वो काफ़ी प्रमुख है। अब इसी संदर्भ में आप पाइएगा कि जो जरदोजी है उसमें गुजरात को भी प्राप्त है, तो वो अलग दोजी कला है। तो वो एक्चुअली वो यूपी के ही कारीगर थे, जो कि हज करने के लिए पहले वो जाते थे मक्का, तो सूरत पहले उनको जाना पड़ता था, वहाँ से जो है पानी जहाज़ से मक्का जाते थे। और मुग़ल काल में जो है वहाँ काफ़ी दिन रुकते थे। इस संदर्भ में उन्होंने वहाँ उसका प्रचार किया। तो जरदोजी मुख्यतः मूल रूप से वो यूपी की है और जरी जो डिज़ाइन है वो गुजरात का है। तो इसमें सोना चांदी का जो है वर्क होता था, ये वर्ल्ड फेमस है।
और इसमें जो मोटिक है, इसकी जो खांचा है, इसे बनाया जाता था। इसमें शिकारगाह खांचा है, हथकरघा है। मुख्यतः अंसारी जो मुस्लिम समुदाय से लोग आते हैं, उसमें ये काम करते थे। और इसके जो नीचे का जो पट्टा होता है, काफ़ी चौड़ा होता है। और इसमें आईन अकबरी में भी इसका उल्लेख है। और जब अंग्रेज़ जब आए तो उन्होंने हस्तशिल्प का जब पतन किया, क्योंकि विदेशी अर्थव्यवस्था को उनको चलाना था तो ऐसे में इसका भी काफ़ी पतन हुआ। लेकिन बाद के दिनों में लोक कला के रूप में इसका संरक्षण हमें दिखता है। उसी प्रकार लखनऊ चिकन वर्क, जो कपड़ा का वर्क है, इसे भी GI tag मिला। थर्ड सेंचुरी बीसी में मेगस्थनीज ने भी इसकी चर्चा की है और ये एक प्रकार से मलमल में की जाती थी आरंभ में। फिर यह ईरान से भारत आया, फिर उसे मुग़लों के माध्यम से फिर नवाबों ने यहाँ के जो लखनऊ के, उन्होंने अपनाया। इसमें जहांगीर का और नूरजहाँ का काफ़ी योगदान है इस आर्ट को, क्योंकि वो बहुत शौक़ रखते थे। अब इसमें एक बात आती है कि हर जगह देखा जा रहा है कि जो राजकीय वंश है, शासक है, उनकी बहुत बड़ी भूमिका है। तो ऐसे में इसलिए इनकी भूमिका बहुत बड़ी है, क्योंकि उसको काफ़ी इनमें खर्च होता था, काफ़ी समय लगता था, काफ़ी सामग्रियाँ होती थी और ये कोई मामूली बात थी नहीं इन सब चीज़ों को बनाना। तो शौक़ अगर पाला जाना था तो इसके लिए पैसा भी चाहिए था, तो इसीलिए राजकीय संरक्षण काफ़ी प्राप्त हुआ। और इसमें जो है जाली नुमा डिजाइन, एम्ब्रॉयडरी, घास की पट्टी, ये सब देखने को मिलती।